और मध्य प्रदेश से ये खबर जहां कॉलेजों में आरेसेस विचारकों की किताबे रखने के मामले में अब सियासत तेज हो गई है सरकार के इस फैसले के बाद कॉंग्रेस ने इस पर सवाल खड़े कर दिये जबकि बीजेपी ने अपने इस फैसले से चातरों में देश भक्ती का भाव जगाने का दावा किया है मेरा ये कहना है कि शिक्षा के परिसर को विचारधारा के संगर्स का केंद्र नी बनना चाहिए दूसरी बात वही कंटेंट पाठिकरम में शामिल होना चाहिए जो रेलेवेंट हो या तो रोजगार दे या समझ पैदा करें अगर कोई ऐसा कॉंटेंट हम सामिल करते हैं जो ब्रेन की विशेश दिसा में कंडीशनिंग करने वाला हो तो वो तो ना शिक्षा के लिए उचित होगा ना देश के लिए उचित होगा अग्क बर्मान पढ़ाएंगे इस देश के अंदर तो यह अच्छा लगता है कॉंग्रेस को कॉंग्रेस तुष्टी कंड की राजनिती करते हैं कोई भी पुस्तक हैं और हमेशा जूट अच्छा कंड की राजनिती करते हैं उन्हें तो यही चाहिए लेकिन भारती जंता प और हमारे सेयोगी मनोज शर्मा इस पर ज्यादा जानकारी के साथ मनोज किस तरह से सियासत इस पूरे मामले को लेकर आगे बढ़ रही है जो सरकार का सीधे तौर पर कहना है कि जो भी फैसला लिया गया है वो नई शिक्षा नीटिक के तहर्त भारती ज्यान परंपरा को आगे बढ़ाने की यह जो किताबे सरकार को उचे तरकती है जिक्षा है, जिन भारती जान परंपरा में बढ़ाने के जया लिए और उचे जारे जिन धूरे हम जोरिस्त अलायों यह ए। किताब में वाजुद रहेंगे और जिन बच्चों को पढ़ने में रुच्छी होगी को इनी किताबों को पढ़ेंगे जी ठीक मनुज जानी की सियासत इस वक्त मध्य प्रदेश में स्पूरे मामले को लेका चारंपर है किता है